सो, अभी अब वर्तमान स्थिति में देखें, कई तरह की स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन है, कई तरह की संस्थाएं हैं, कई साधु हैं, कई महात्मा हैं जो अलग अलग तरीके से इस आ, जो आध्यात्मिक आ, के आध्यात्मिकता के बारे में बताते हैं। अलग अलग उनका तरीका, अलग अलग स्टैंडर्ड है, अलग अलग साधना करने का तरीका है उनका, और अलग अलग उनके सबके अलग अलग दर्शन शास्त्र हैं और अलग अलग क्रियाएं बताते हैं कि हाँ ये क्रिया करके हम लोग ये प्राप्त कर सकते हैं और ये सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं और इस तरह के आसन प्राणायाम करके ये चीज़ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इन सभी में देखें, बहुत रेयरली, बहुत कम लोग हैं जो शास्त्रों के ज्ञान के बारे में डिस्कस करते हैं। और हम लोग भी आध्यात्मिक स्तर पे बहुत कमज़ोर हैं, इसलिए हम लोगों को भी पता नहीं चल पाता कि कौन सही है कौन गलत है। कोई अपन को बहुत ज़्यादा तपस्या करता है या बहुत अच्छा वक्ता होता है या बहुत अच्छा उसके पास ज्ञान होता है या कोई सिद्धियाँ होती हैं, तो अपन भी उसको आ, बहुत बड़ा महात्मा या धर्म गुरु मान लेते हैं। और उसकी वजह से कई सारे लोग हैं वो गलत मिसडायरेक्शन की ओर चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आज वाले इस श्लोक में अपन जैसे देखते हैं तो नारद मुनि बता रहे हैं कि ये जो नॉलेज है वो उन्होंने उनको जो प्राप्त हुआ भक्ति वेदांतों से, वो सेम नॉलेज भक्ति वेदांतों ने भगवान से प्राप्त किया था। जो भगवान ने जैसे बताया था सेम वो नॉलेज है उन्होंने उन्होंने बत, उनको बताया है। सो, अपन एक एक सिंपल सा टेस्ट है कि कोई भी अपन प्रैक्टिस करते हैं या फिर आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करना चाहते हैं या कुछ आध्यात्मिकता के बारे में जानना चाहते हैं या भक्ति करना चाहते हैं, तो सबसे पहले अपन को देखता है कि जिसको भी हम लोग अनु जिसका अनु जिसको फॉलो करेंगे, क्या वो शास्त्रों के आधार पे अपन को नॉलेज दे रहा है क्या? यदि शास्त्रों के आधार पर नहीं दे रहा, खुद से अपना एक अलग तरह का फिलोसफी तैयार किया है, तो यहाँ पे अपन एक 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 क्लियरिटी मिल रही है कि वो सही ज्ञान अपन को नहीं दे रहा है। जैसे अपन आ, देखें कि जैसे हिरण्यकश्यपु था, उन्होंने भी बहुत कठोर तपस्या की थी, लेकिन वो तपस्या करने के बावजूद भी वो असुर कहलाया, है ना। इसी तरीके से अपन भी कई बार कोई महान व्यक्ति होता है या फिर वो तपस्या करता है, बहुत ज़्यादा ज्ञान होता है, बहुत अच्छा वक्ता होता है, तो अपन भी उसके द्वारा कैरिड वे हो जाते हैं।
तो अपन को देखना है कि क्या वो सही तरीके से प्रैक्टिस करता है या नहीं करता, उसका ज्ञान सही है या नहीं है। तो इसीलिए इस, इस वाले श्लोक में जो नारद मुनि बता रहे हैं कि जो भक्ति वेदांता थे वो दीन वत्सला थे। दीन वत्सल का मतलब हम लोग जैसे कलयुग में हैं तो अपन आध्यात्मिक स्तर पे बहुत कमज़ोर हैं, अपन लोगों का जो आध्यात्मिक गा-, ज्ञान है बहुत वीक है, और उसकी वजह से अपन को भी इतना नहीं समझ है कि कोई स-, क्या सही है क्या गलत है। इसलिए जो शुद्ध भक्त होते हैं भगवान के, वो दीन वत्सल होते हैं, वो हम जैसे लोगों के ऊपर बहुत कृपालु होते हैं। तो नारद मुनि क्या बोल रहे हैं, कृपया दीन वत्सलः, उन भक्ति वेदांत जो शुद्ध भक्त थे उनकी कृपा के द्वारा मेरे को ये ज्ञान प्राप्त हुआ। अन्ववोचन् गमिष्यन्त, जब वो जा रहे थे, जैसे आप, आ, आप लोगों ने पिछले कई सारे लेक्चर्स में सुना होगा कि चतुर्मास्य के वक्त ये जो शुद्ध भक्त थे, भक्ति वेदांत थे, वो नारद मुनि के घर पे जाते हैं और चार महीने के लिए रुकते हैं वहाँ पे। और चार महीने के लिए नारद मुनि और उनकी जो माता है बहुत अच्छे से उनको सेवा करती हैं। और जब वो जा रहे होते हैं, गमिष्यंत मतलब जब जा रहे थे, अनुवोचन, उन्होंने ये ज्ञान दिया, ज्ञानम गुह्यतमम, जो गुह्यतम ज्ञान है, जो शास्त्रों का गुह्यतम ज्ञान है। और उसके बाद में नारद मुनि बता रहे हैं कि साक्षात भगवतो उदितम, जो साक्षात भगवान ने खुद जो ज्ञ-, गुह्यतम ज्ञान दिया था, सेम ज्ञान है वो नारद मुनि को भक्ति वेदांतों ने दिया। उसमें किसी तरह का कोई, आ, होता ना कि इन, आ, इंटरप्रिटेशन करके या फिर उसमें तोड़ मोड़ करके कुछ पेश नहीं किया। एज इट इज जैसे उन्होंने भगवान ने दिया था, एज इट इज उनको ट्रा-, उनको नारद मुनि को बताया। सो, इसलिए जैसे एक बार, आ, प्रभुपाद किसी, अमेरिका में किसी एक, आ, सेंटर में थे, किसी मंदिर में थे, तो काफ़ी लोग बैठे थे। तो एक अपने एक भारतीय व्यक्ति होता है, वो जाकर के प्रभुपाद को बोलता है कि प्रभुपाद, आपने बहुत बड़ा काम किया है कि इस्कॉन की स्थापना की है और इतने सारे जो भक्त आपने बना दिए हैं, इतने सारे जो हिप्पीज़ थे अमेरिका में। जैसे अमेरिका में जब नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ में हिप्पी मूवमेंट बहुत पॉपुलर था और जितने यंगस्टर्स थे वो हिप्पीज़ बन गए थे, ड्रग्स वगैरह लेकर के बहुत गलत एक्टिविटी में थे। और अमेरिकन गवर्नमेंट है हज़ारों डॉलर खर्च करती थी उनको वापस सुधारने के लिए, लेकिन बहुत रेयरली कोई इक्का दुक्का को कोई वो बचा पाते थे। लेकिन यहाँ पे वो भारतीय जो व्यक्ति है वो बोल रहा है अपने, अ, कि आपने इस तरह के लोगों को भक्त बना दिया है बिना कि कुछ खर्च किए हुए।
तो वो प्रभुपाद को बहुत ग्लोरीफाई करते हैं। तो प्रभुपाद उनको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोलते हैं कि ये तो सब चैतन्य महाप्रभु का कृपा है, उनका मिशन था कि इतने सारे भक्त लोगों, इतने सारे लोगों को भक्त बनाना। मेरा क्रेडिट तो इतना सा है कि मैंने जो ज्ञान मेरे गुरु से प्राप्त किया था, जो ज्ञान मैंने शास्त्रों से प्राप्त किया है, वो एज इट इज़ मैंने मेरे शिष्यों को बताया है। उसमें किसी तरह का कोई हेर बदल नहीं की है, कुछ किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया है। मेरा यही एक क्रेडिट है। तो जो भगवान का जो शुद्ध भक्त होता है या एक प्रामाणिक गुरु होता है, वह एज इट इज़ जो नॉलेज है, जो शास्त्रों का नॉलेज है, वही बताता है। वो किसी तरह का फेर बद-, फेर बदलाव नहीं करता उसमें। सो, इस चीज़ को हम समझते हैं। जैसे आज के टाइम में अपन देखें कि जो मनुष्य का जो बेसिक आवश्यकता है, जो, जो कम से कम ज़रूरत होती है, लोग कहते हैं ना रोटी कपड़ा और मकान, कि आजकल जैसे बहुत सारी जो, आ, राजनीतिक लोग हैं वो भी बोलते हैं कि हम लोग हमारी गवर्नमेंट में ये चीज़ अवेलेबल कराएंगे। तो लोग बोलते हैं कि बेसिक चीज़ है रोटी कपड़ा और मकान है, लेकिन यदि उसको शिक्षा नहीं दी जाए और केवल रोटी कपड़ा मकान ही दिया जाए तो वो अपन कहते हैं कि ये तो अनाड़ी व्यक्ति है, उसको किसी तरह का ज्ञान नहीं है। इसलिए ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। बिना ज्ञान के अब जैसे देख, कहने को तो है कि बहुत सारे लोग होते हैं जो क्षुद्र क्लास के लोग होते हैं, उनको रोटी कपड़ा मकान सब कुछ अवेलेबल है, लेकिन वो इतने शिक्षित नहीं होते, इसकी वजह से बहुत ऑकवर्ड लाइफ जीते हैं वो। सो, आ, एक जगह प्रभुपाद बोलते हैं कि जब किसी के पास धन होता है या सोना होता है तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको बचाने के लिए, वो कम ना हो जाए उसके लिए बहुत वो प्रयत्न करता है। बहुत सारी, आ, उसको प्रोटेक्शन के लिए है, बहुत सारे अरेंजमेंट करता है वो। लेकिन यदि वही धन को वो यदि ज्ञान प्राप्त करने में या शिक्षा प्राप्त करने में इन्वेस्ट करता है तो ना तो उसको कोई छीन सकता है, ना उसको कोई कम कर सकता है, है ना। और जैसे हम लोग भी जैसे कई बार किसी के पास पैसा होता है तो वो इन्वेस्टमेंट करते हैं कहीं पे ताकि उनको मुनाफा मिलता रहे। इसी तरीके से किसी ने ज्ञान प्राप्त करने में या शिक्षा प्राप्त करने में यदि इन्वेस्टमेंट किया है तो ज़िंदगी भर उसको मुनाफा मिलता रहेगा, ज़िंदगी भर वो ज्ञान है उसको काम में आता रहेगा।
है ना। और प्रभुपाद जी इस चीज़ को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं कि एक बार प्रभुपाद भगवत गीता के एक श्लोक है जिसके ऊपर क्लास ले रहे थे, तो उसमें प्रभुपाद बताते हैं कि ज्ञान के कितनी महानता है, अपन लोगों के जीवन में ज्ञान कितना महत्वपूर्ण है। तो प्रभुपाद जो जिस श्लोक के ऊपर लेक्चर ले रहे थे वो श्लोक था भगवत गीता का, देहिनोस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिस धीरज तत्र न मुह्यति। कि मतलब देहिनोस्मिन यथा देहे, मतलब किसी जैसे होता है ना कि ये शरीर के अंदर आत्मा है और ये जो शरीर है कौमारम यौवनम जरा, वो अलग अलग स्टेजेस में गुजरता रहता है। जैसे कौमारम अवस्था रहती है, यौवन अवस्था रह जाती है, उसके बाद वो बुजुर्ग हो जाता है। तो भगवान कृष्ण बोल रहे हैं कि धीरज तत्र न मुह्यति, जो धीर लोग होते हैं वो इस तरह के परिवर्तन में और ये शरीर के ख़त्म हो जाने पे वो विचलित नहीं होते हैं। प्रभुपाद इसी लेक्चर के, के इसी श्लोक के ऊपर जब लेक्चर ले रहे थे तो प्रभुपाद बहुत एक अच्छी चीज़ बताते हैं कि जो धीर व्यक्ति होता है, धीर व्यक्ति का क्या उसका क्वालिटी होता है, क्या विशेषता होती है कि he is undisturbed in mind, वो क, मन में कभी विचलित नहीं होता है, वो हमेशा वो धीर बना रहता है। वो मतलब उसके सामने हजार तरह की प्रॉब्लम भी रहेगी फिर भी वो विचलित नहीं होगा। अपने व्यक्तित्व के आधार पे, अपने करेक्टर के आधार पे, चरित्र के आधार पे वही उसी तरीके से वो एक्ट करता रहेगा वो। लेकिन जो अधीर व्यक्ति होता है वो समस्या आई भी नहीं है उससे पहले ही वो विचलित हो जाता है, उसका मन विचलित हो जाता है कि क्या होगा, कैसे करूँगा मैं, है ना, किस तरह से फेस कर पाऊँगा, ये सिचुएशन रहेगी, उस सिचुएशन में मेरे पास ये चीज़ नहीं है तो मैं कैसे उसको फेस करूँगा। तो हज़ार तरह की उसको आ, मन में भ्रांतियाँ पैदा हो जाती हैं। तो यदि उसके पास ज्ञान होता है तो कभी वो विचलित नहीं होता। इसी तरीके से भगवान बोल रहे हैं कि किसी को यदि शास्त्रों का ज्ञान हो तो वो मृत्यु के समय भी विचलित नहीं होता है, है ना। जैसे भगवान बता रहे हैं कि धीरज तत्र न मुह्यति, ये जो शरीर है यदि अपन ये ख़त्म भी हो जाता है तो वो विचलित नहीं होंगे वो। तो इसी को अपन एक छोटे तरीके से एक एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे मैं मेरा खुद का एक, एक मेरे साथ घटना हुई थी उसके बारे में बताता हूँ कि क्या किसी को यदि ज्ञान नहीं होता, कुछ अपन काम कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं और या बिजनेस कर रहे हैं, तो उस फील्ड के बारे में उस चीज़ में अपन को ज्ञान नहीं होता तो हम लोग भी कैसे विचलित हो जाते हैं। तो एक बार जैसे जब मैं यूएस गया था तो मेरे को दो तीन दिन ही हुए थे और मेरे को कुछ गौशाला में सेवा थी, तो कहीं दूसरी जगह जाना था, करीब डेढ़ दो घंटे का ड्राइव था और वहाँ जाना था। तो वहाँ तो क्या है कि ड्राइवर्स वगैरह होते नहीं, खुद से गाड़ी लेके जानी होती। तो मंदिर से एक माता जी को मेरे साथ भेजा कि आप वहाँ पे कुछ वहाँ पे काम करना था।
तो जब हम जा रहे थे तो माता जी ड्राइव कर रही थी, मैं पास में बैठा था। डेढ़, करीब एक डेढ़ घंटे ड्राइव करने के बाद में मेरे को लगा कि कार के बाहर से कुछ आवाज़ सी आ रही है और कार थोड़ी इम्बेलेंस ही हो रही है। तो लेकिन माता जी है वैसे ड्राइव करती जा रही है, करती जा रही है। तो फिर माता जी को बोला कुछ गाड़ी में प्रॉब्लम आवाज़ आ रही है। तो माता जी ने गाड़ी को थोड़ा साइड में पुल आउट किया और फिर रोका तो उतर के देखा तो पीछे का टायर है वो फट गया था या पंचर हो गया था, बिल्कुल चिपक गया था। और तो ये देख करके माता जी हैं बहुत घबरा जाती है, वो किसी और को फ़ोन करती है वो। और फिर बाद में मैंने पूछा कि माता जी इतना क्यों घबरा रहे हैं कि आपको ऐसा लग रहा है कि ये ख़राब हो गया तो घर में से आपको कोई डांटेंगे कुछ करें? तो उन्होंने बोला प्रभु ऐसी बात नहीं है। तो मैंने कहा इतना क्यों घबरा रहे हैं? तो बोला कि अभी आगे कैसे जाएंगे इस जगह, मतलब इस जगह पे थे कि बिल्कुल आ, आसपास में कुछ नहीं था, सुनसान सी जगह थी। तो वो माता जी, तो मैंने कहा कि आपकी, फिर उस दौरान में जब वो देखा तो मैंने गाड़ी में देखा कि वहाँ पे स्पेयर टायर भी रखा है, जैक भी रखा है, स्पैनर भी रखा है। तो मैंने सोचा कि ये सब कुछ होने के बावजूद भी क्यों घबरा रही है। तो फिर उन्होंने बोला कि इसको, मैंने कहा कि आपके पास स्पेयर टायर है तो वो चेंज करके आगे जा सकते हैं हम। तो बोले मेरे को चेंज करना नहीं आता। तो फिर हमने चेंज किया, लेकिन उसके बाद हम आगे गए। लेकिन कहने का मतलब ये है कि माता जी को ड्राइव करना तो आता था, लेकिन उसको टायर को कैसे चेंज करना है ये कभी उन्होंने सीखा नहीं। उन्होंने सोचा कि हाँ रेल कभी कभार होता है तो रैली कभी देख लेंगे। तो जब किसी का चीज़ का अपन को ज्ञान नहीं होता तो हम लोग किस तरह से विचलित हो जाते हैं, किस तरह से घबरा जाते हैं। तो इस तरीके से ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। और जब इसी लेक्चर में प्रभुपाद जब बता रहे थे इस भगवद गीता के लेक्चर के ऊपर, प्रभुपाद बताते हैं कि कई बार हम लोग भी जैसे अनफेवरेबल सिचुएशन में होते हैं तो हम लोग भी विचलित हो जाते हैं। प्रभुपाद एग्जाम्पल दे रहे थे कि हम लोग आत्मा हैं और ये आध्यात्मिक चीज़ है, उसको अपन भौतिक स्तर पे अपन रखते हैं, भौतिक स्तर पे अपन अपना जीवन जीते हैं, तो कभी भी हम लोग एंजाइटी फ्री नहीं हो सकते। हमेशा अपन लोग घबराहट रहेगी, विचलित होते रहेंगे, क्योंकि भौतिक और आध्यात्मिक दोनों अलग अलग चीज़ हैं। जैसे आत्मा है तो वो आध्यात्मिक है और अपन उसको सोचते हैं कि शरीर के द्वारा उसको पहचानते हैं और जानते हैं, उसके आधार पे अपन एक्टिविटी करते हैं, तो इंसान है वो विचलित हो जाता है। और प्रभुपाद इसका एक एग्जाम्पल दे रहे थे कि जब प्रभुपाद यहाँ से फर्स्ट टाइम जब अमेरिका जा रहे थे तो वो जहाज़ से जाते हैं और 35 दिन तक वो जहाज़ में रहते हैं, समुद्र में रहते हैं।
और 35 दिन में बहुत सारी उनको परेशानियाँ आती हैं। हालांकि प्रभुपाद बता रहे थे बहुत अच्छा जहाज़ था, अच्छा उसका कैप्टन था, सारी अच्छी व्यवस्था थी, लेकिन वो कंफर्टेबल नहीं थे उस जहाज़ में, क्योंकि ये मनुष्य जीवन जो अपन को मनुष्य शरीर मिला है, ये इस पृथ्वी पर ही, इस धरातल पे ही ये एडजस्ट हो सकता है, आराम से रह सकता है। अपन को समुद्र के बीच में कितनी भी अच्छ-, अच्छी व्यवस्था कर दें, लेकिन कुछ समय तक अच्छा लगेगा, लेकिन उसके बाद में हम लोग भी घबराहट होने लगेगी और विचलित होते रहेंगे। तो हमेशा जब इंसान प्रतिकूल अवस-, परिस्थिति में रहता है तो वो विचलित होता रहता है। तो इसलिए प्रभुपाद एक्सप्लेन कर रहे थे कि जब भी इंसान अपने आप को भौतिक स्तर पे अपन को पहचानता है, जानता है, तो हमेशा वो विचलित होता रहेगा, कभी वो, आ, शांत नहीं रह पाएगा वो। और सेम चीज़ है वो प्रहलाद महाराज भागवतम में एक जगह बताते हैं, एक श्लोक में, जब हिरण्यकश्यप उनको पूछता है कि क्या आप सीख के आए हो, तो बताते हैं कि तद साधु मन्ये असुरवर्य देहीनाम सदा समुद्विग्न धियाम असद ग्रहात हिता हित्वात्मपातम गृह अंधकूपम वनम गतो यद धरिम आश्रयेत। यहाँ पे प्रहलाद महाराज बोल रहे हैं कि असुरवर्य देहीनाम, देहीनाम मतलब जिनने अपने आप को इस शरीर के रूप में पहचान, पहचान रखा है, जिनको ये शरीर प्राप्त हुआ है और ये शरीर के रूप में अपनी पहचान रखते हैं, वो हमेशा एंग्जाइटी में रहेंगे, वो कभी भी वो शांति से नहीं रह पाएंगे। क्योंकि प्रहलाद महाराज आगे बोलते हैं कि धियम असद ग्रहात, जो असत चीज़ है उसको उन्होंने स्वीकार कर लिया है, इसलिए वो हमेशा विचलित होते रहेंगे, हमेशा घबराहट में रहेंगे, हमेशा एंग्जाइटी में रहेंगे वो। तो और प्रभुपाद एक एग्जाम्पल और दे रहे थे साथ साथ में कि कई बार है ना, अपन स्कूल में हम लोग भी जैसे एक मैथमेटिकल कई तरह के कैलकुलेशन करते हैं और उसमें यदि शुरुआत में ही कोई अपन गलती कर देते हैं तो आगे कितना भी अच्छा अपन उसको, आ, कैलकुलेशन करें, बहुत अच्छे से ध्यान रख के, बहुत सारे इक्वेशंस को देख करके अच्छे से करें, लेकिन जो एंड रिजल्ट है जो अपन को प्राप्त होना है वो गलत ही प्राप्त होगा। तो इसी तरीके से यदि हम कितने भी मॉरलिटी को फॉलो कर लें, कितना भी अच्छा करेक्टर बना लें, कितना भी अच्छा व्यक्तित्व बना लें, यदि हम लोग अपने आप को ये शरीर मानते हैं तो प्रभुपाद बताते हैं कि जो मॉरलिटी का कोई वैल्यू नहीं है।
क्योंकि अपने आप को हमने गलत समझ लिया है। अपने आप हम आत्मा है और अपना ये शरीर के आधार पे हम एक्ट कर रहे हैं, शरीर के आधार पे हम लोग एक्टिविटीज़ करते हैं। तो कितना भी अच्छा अपन परफॉर्म कर लें, कितना भी अच्छा मॉरलिटी, कितने भी अच्छे गवर्नमेंट के जो सिविल लॉज को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन अंत में अपन को दुखी मिलेगा, कभी शांति नहीं मिलेगी। जैसे एक छोटा सा एक जगह आ, एक अपने मंदिर के एक एक दानदाता हैं, तो उनसे ज़्यादातर उनकी फैक्ट्री है, वो फैक्ट्री में मिलता था। तो एक दिन उन्होंने बोला कि प्रभु जी आप कभी घर पे आइए। तो मैं एक बार उनके घर पे गया और बहुत सीधे व्यक्ति हैं और बहुत अच्छा दान पुण्य वगैरह करते हैं, थोड़ा भक्ति वगैरह का प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिला उनको। सो घर गया तो मैं देखा कि, हालांकि मैं इतना नहीं सोचा था कि इतने बड़े हैं, घर गया तो देखा तो तीन मंजिल का बड़ा सा घर था और घर के चारों तरफ मतलब सौ सौ डेढ़ सौ मीटर का अच्छा डेकोरेटिव लॉन था, अच्छे अच्छे पेड़ पौधे लगा रखे थे और दो लग्जरी गाड़ियाँ खड़ी थी। तो मेरे को लगा कि ये तो बहुत बड़े हैं, मैंने इतना सोचा नहीं था। फिर पता चला कि उनकी तीन फैक्ट्रियाँ और हैं। तो ऐसे करके बात कर रहे थे तो वो बता रहे थे कि हाँ प्रभु जी मैं तो बिजनेस में भी हैं, किसी तरह का लोग टैक्स की चोरी वगैरह करते हैं, ये करते हैं, और मेरे जो वर्कर्स हैं उनको भी मैं टाइमली उनको केयर करता हूँ, सब करता हूँ, किसी तरह का कोई आ, गलत एक्टिविटी नहीं करता। लेकिन फिर भी उन्होंने बोला कि फिर भी ये सब कुछ करते हुए कोई किसी के साथ में गलत नहीं करता, बिजनेस में भी पूरा फेयर डील करता हूँ, फिर भी कभी कभार जो मेरा मन है वो विचलित सा रहता है, अशांत सा रहता है मन, और कई बार ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा डिप्रेशन सा है, ऐसा लग रहा है, और कभी कभार बोले रात को नींद भी नहीं आती है। तो मैंने उनको बोला कि आप इस इतने बड़े बंगले में रहते हैं, तीन चार मंजिल का अपना आपका बंगला है और चार पांच आपके नौकर हैं, लग्जरी गाड़ियां हैं, चार मंजिल का घर है, उसमें आप चार लोग रहते हैं, हस्बैंड वाइफ और आपका बेटा और बहू, और इतनी सारी व्यवस्था होने के बावजूद आप बोल रहे हैं कि आपको नींद नहीं आती है ना। आपने सोचा कि बाहर कोई रोड पे सो रहा है, गर्मी में है, मच्छर काट रहे हैं, वो तो बोले कि मेरे को नहीं आती, नींद नहीं आती, तो जायज़ सी बात है। लेकिन आपके पास सारी व्यवस्था, सारी सुख सुविधा होने के बावजूद भी आप बोल रहे हैं कि आ, मेरे को नींद नहीं आती। तो यहाँ पे अपन समझ सकते हैं कि उसने जितना अभी वो एक्ट कर रहा है और जिस तरह से अपना जीवन जी रहा है, वो इसी आधार पे जी रहा है कि वो ये शरीर है, उसको आत्मा के बारे में, भगवान के बारे में कोई ज्ञान नहीं है। और वो ज्ञान नहीं होने से ना उस तरह की वो एक्टिविटी करता है, ना वो भक्ति कर पाता है। और उसी की वजह से सारी सुख सुविधा होने के बावजूद भी वो अपने जीवन में विचलित है वो।
है ना। कई बार एक साधारण व्यक्ति है, वो सोचता है कि मैं इतना धन अर्जित करके इतना अच्छा घर बनाऊंगा, इस तरह की गाड़ी लेके आऊँगा, इस तरह की एक्टिविटी होगी, है ना। लेकिन उसके पास तो भगवान के दया से सब कुछ है, लेकिन उसके बाद भी वो विचलित है वो। तो हम लोग कभी भी अपने आप को भौतिक परिस्थितियों में रह करके शांति से नहीं रह सकते, खुशी से नहीं रह पाएंगे, क्योंकि ये आत्मा के लिए एक प्रतिकूल परिस्थिति है और इस परिस्थिति में हम लोग कभी भी आ, शांति से खुशी से नहीं रह पाएंगे। इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं कि जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं, जो भक्ति वेदांता होते हैं, वो इंसान को, हम जैसे जो दीन लोग हैं, जो आध्यात्मिक स्तर पे बहुत कमज़ोर लोग हैं, उनको ये गुह्यतम ज्ञान दे करके उनको एक सही रास्ता दिखाते हैं, सही भक्ति करने का सही जो रास्ता है, अपन को जीवन में किस तरह की एक्टिविटी करना चाहिए, और वो भक्ति करके हम लोग इस जीवन में खुशी से रह सकते हैं। वरना अपने पास सारी सुख सुविधा होने के बावजूद भी हम लोग विचलित होते रहेंगे। सो, अभी हम जैसे ये नारद मुनि का केस देखते हैं कि इसमें जब उनके घर पे ये जो भक्ति वेदांता जो आते हैं, तो किस सीक्वेंस के साथ में वो आगे मतलब उनको ये गुह्यतम नॉलेज ज्ञान जो उनको दिया जाता है। तो जैसे अपन देखते हैं कि सबसे पहले जैसे उनके जो शुद्ध भक्त जो भक्ति वेदांता जो उनके घर में आए, जो साधु आए, तो सब उनको पहले तो उनको संगति मिली और धीरे धीरे करके उन्होंने सेवा करना उनको स्टार्ट किया कि जब भक्ति वेदांत वहाँ पे रहते थे और वो रहते थे तो वो एक तरह से उनकी संगति में रहने लगे और साथ साथ में सेवा करने लगे। और जब वो आ, उनकी सेवा करते, उनके लिए प्रसाद वगैरह बनाते, तो नारद मुनि है उन साधुओं की आज्ञा से जो उन्होंने प्रसाद ग्रहण किया था, वो प्रसाद उनका झूठा प्रसाद है, वो खुद ग्रहण करते। और जब वहाँ पे रह रहे थे तो सारे जो साधु थे वो अपने आप में आ, कृष्ण कथा डिस्कस करते थे, अपने शास्त्रों के बारे में डिस्कस करते थे। तो नारद मुनि को भी एक अपॉर्चुनिटी मिली कि कृष्ण कथा सुनने का, शास्त्रों का ज्ञान सुनने का। और वो बार बार सुनने से नारद मुनि के हृदय में उनके प्रति, सुनने के प्रति, जो कृष्ण कथा सुनने के प्रति एक अटैचमेंट पैदा हो गया, आसक्ति पैदा हो गई, रुचि पैदा हो गई, है ना। और वो रुचि पैदा होने से जब भक्ति वेदांत जो साधुओं को पता चला कि ये कृष्ण कथा सुनने में बहुत रुचि रखता है, तो जब चार महीने ख़त्म होने के बाद जब जा रहे थे तब उन्होंने को पता चला कि ये बहुत उसकी रुचि है इसमें, तब उन्होंने गुह्यतम जो ज्ञान है वो उनको दिया।
तो ये जो सीक्वेंस मैंने बताई है कैसे कैसे नारद मुनि का जो हृदय है परिवर्तित हुआ, सेम चीज़ अपन यहाँ पे अपन देखें अपने मंदिर में कि प्रभुपाद ने इस तरह का जो एक वातावरण बनाया है, इस तरह का मंदिर बना है, हम लोग आते हैं तो यहाँ पे हम एक दूसरे का साधु संग अपन को मिलता है और सेवा करने की अपन को मंदिर में बहुत तरह की अपॉर्चुनिटी मिलती है, हम लोग सेवा करते हैं। तो सेवा करने से और यहाँ पे आते हैं महाप्रसाद, भगवान का महाप्रसाद अपन को मिलता है, भगवान की जो कथा के बारे में, शास्त्रों के बारे में अपन को सुनने का मौका मिलता है। तो ये सारी एक्टिविटी है वो अपने जीवन में भी यहाँ मंदिर आकर के हम लोग भी कर रहे हैं। लेकिन नारद मुनि के केस में क्या हुआ था कि धीरे धीरे कथा सुनते सुनते भगवान की कथा सुनने में रुचि पैदा हो गई थी, है ना। लेकिन हम लोगों कई बार होता है कि एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, लेकिन भगवान की कथा सुनने में और भगवान के नाम का जप करने में अपनी रुचि पैदा नहीं हुई, है ना। तो यहाँ पे प्रभुपाद जी एक जगह बताते हैं, क्योंकि हम लोग हैं चीज़ों को बहुत फेमिलियरिटी से ले लेते हैं, बहुत एक होता है ना कि एक कि ये तो अपन को पता है, ये सारी चीज़ें हमारे को पता है, भगवत गीता का ज्ञान हमारे को पता है, बहुत लाइटली हम लोग ले लेते हैं और इसकी वजह से हमारा ये ज्ञान प्राप्त करने में, भक्ति करने में, भगवान के नाम का जप करने में आ, उतना रुचि पैदा नहीं होता, उतना सीरियसनेस के साथ हम प्रैक्टिस नहीं करते और उसकी वजह से ये रुचि पैदा नहीं होता। लेकिन ये जैसे प्रभुपाद पिछले वाले जब लेक्चर के बारे में जैसे मैं बता रहा था, उसमें बता रहे थे कि बिना गुह्यतम ज्ञान के हम लोग इस संसार में ना खुशी से रह सकते हैं, ना हम लोग इस जीवन का जो परम उद्देश्य है उसको प्राप्त कर सकते हैं। गुह्यतम ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है, बिना उस ज्ञान के प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये रुचि पर पैदा करना भगवान के प्रति बहुत ज़रूरी है। सो प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि जो bhakti-vedāntas थे वो दीन वत्सल थे और उन्होंने ये जो ज्ञान है, क्योंकि दीन वत्सल होते हैं, दीन वत्सल मतलब कि हम लोग आध्यात्मिक स्तर पे कमज़ोर हैं, हमारे को ज्ञान नहीं है, इसलिए वो कृपा करके हमारे को ये ज्ञान देते हैं। तो हम लोग जैसे रोजाना मंगलारती गाते हैं, मंगलारती में जो मंगलाचरण गाते हैं उसमें एक श्लोक आता है कि साक्षात धरित्वेन समस्त शास्त्रेर, कि जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं भगवान के प्रतिनिधि होते हैं, और जो भगवान का प्रतिनिधि होता है वो भगवान के आधार पे ही उसका सम्मान किया जाना चाहिए। प्रभुपाद जी एक एग्जाम्पल देते हैं कि किसी को जैसे कोई बिजनेस स्टार्ट करना होता है तो वो अलग-अलग बिजनेसमैन के साथ में, अलग-अलग कंपनियों के साथ में वो डील करते हैं, उनके साथ में उनका इंटरेक्शन होता है। तो यदि किसी कंपनी का कोई रिप्रेजेंटेटिव या प्रतिनिधि आता है तो अपन लोग उसके उसी प्रकार डील करते हैं कि यहाँ कंपनी का ओनर आया है, है ना, क्योंकि अपन को पता है कि ये प्रतिनिधि है, ये आप, अपना जो बिजनेस आगे उस, अपन उसको सही तरीके से सम्मान देंगे तभी उसको आगे बढ़ा पाएगा वो। तो इसी तरीके से यदि भगवान के प्रतिनिधि का जो जैसे बताते हैं, जो ज्ञान बताते हैं और जो अपन को भक्ति करने का रास्ता बताते, सही से प्रैक्टिस करते हैं और उनकी सेवा करके उसको प्रतिनिधि को अपन सेटिस्फाई करते हैं, तब हम लोग सही तरीके से नॉलेज प्राप्त कर पाते हैं। ऐसे शुद्ध भक्त की कृपा होना बहुत ज़रूरी है और ऐसे शुद्ध भक्त की कृपा के द्वारा ही हम लोग आ, भक्ति में आगे बढ़ सकते हैं और ये जो गुह्यतम ज्ञान है ये प्राप्त कर सकते हैं। तो किसी शुद्ध भक्त की कृपा अपने ऊपर नहीं होगी तो कभी हम लोग ये गुह्यतम ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। सो यही जो गुह्यतम ज्ञान है जो नारद मुनि ने, नारद मुनि को भक्ति वेदांतों ने दिया था, सेम नॉलेज जैसे अपन भगवद गीता स्टडी करते हैं तो भगवद गीता में भी जो भगवान कृष्ण हैं उन्होंने अर्जुन को दिया था। और भगवान उसमें भगवान अठारहवें अध्याय में एक जगह भगवान बोलते हैं कि ये गुह्य जो ज्ञान है, सर्वगुह्यतमं भूय शृणु मे परमं वचः इष्टो असि मे दृढ़म इति ततो वक्ष्यामि ते हितम। मतलब सर्वगुह्यतमं भूय, ये जो गुह्यतम ज्ञान है वो आपको मैं दे रहा हूँ, और वो क्यों क्यों दे रहा हूँ कि इष्टो असि मे दृढ़म इति, कि आप मेरे मित्र हो और मेरे शिष्य हो, इसकी वजह से मैं आपको ये गुह्यतम ज्ञान दे रहा हूँ। और ये गुह्यतम ज्ञान क्या है वो आगे के श्लोकों में भगवान बताते हैं कि मन मना भव मत भक्तो मध्याजी माम नमस्करो। कि ये गुह्यतम ज्ञान क्या है कि मन मना, मन मना मतलब भगवान बोल रहे हैं कि आप मेरे बारे में सोचो, भव मत भक्तो मेरे भक्त बन जाओ, मध्याजी माम आप मेरी पूजा करो और माम नमस्करो मेरे को प्रणाम करो। तो ये जो भगवान ने अर्जुन को ये जो गुह्यतम ज्ञान दिया, सबसे पहले इसलिए दिया क्योंकि भगवान जो अर्जुन था वो भगवान का मित्र और उनका शिष्य था, और ये होने से उनको ये गुह्यतम ज्ञान दिया। और फिर आगे के श्लोक में भगवान बोल रहे हैं कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, कि हम लोग इस संसार में जो अलग-अलग तरीके के धर्म अपने बना रखे हैं, अलग-अलग तरीके की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे रखी हैं, उनको सबको छोड़ करके हम भगवान की शरण में चले जाएं।
तो ये जो गुह्यतम ज्ञान है, सेम ज्ञान है भगवान ने भगवत गीता में अर्जुन को भी दिया। जैसे इस तात्पर्य में प्रभुपाद जी लास्ट में बता रहे हैं कि ये गुह्यतम ज्ञान है भगवान ने ब्रह्मा जी को दिया था, अर्जुन को दिया है और उद्धव जी को दिया था। और क्योंकि ये अलग अलग समय पे कई सारी परंपराओं की तरफ जाता है, तो कई बार लोग इसको गलत तरीके से इसको यूज में लेना चालू कर देते हैं। तो इसलिए बार बार इसको भगवान अलग अलग व्यक्तियों को, अलग अलग भक्तों को भगवान देते रहते हैं। सो जैसे मैंने बताया कि जो गुरु होता है वो भगवान के इस गुह्यतम ज्ञान को ही वो देता है, किसी तरह का उसमें फेरबदल नहीं करता। और प्रभुपाद को जैसे आ, कई बार अपने एक लेक्चर में बताते हैं कि प्रभुपाद से पहले कई सारे जो भक्त लोग थे वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में गए थे, पाश्चात्य देशों में गए थे और कई तरीके से उन्होंने जा कर के लोगों से इंटरेक्ट किया, लेकिन किसी ने भी एक व्यक्ति को भी भगवान का भक्त नहीं बना पाए, वो एक व्यक्ति को भी भगवान से नहीं जोड़ पाए वो। हाँ। तो प्रभुपाद बताते हैं क्योंकि उन्होंने जो शास्त्रों का जो नॉलेज है वो एज इट इज़ देने के प्रयास नहीं किए, उन्होंने अपना अलग अलग तरीके से इस आ, लोगों को कन्वर्ट करने का, लोगों को ज्ञान देने की कोशिश की और इसकी वजह से कभी वो एक इंसान को भी भक्त नहीं बना पाए। सो प्रभुपाद बोलते हैं कि एक जो गुरु होता है वो सिंपली भगवान के वर्ड्स को ही रिपीट करता है और ये एक सीक्रेट ऑफ सक्सेस है कि एक सफलता के एक होता है नहीं कुंजी है कि अपन भगवान के जो वर्ड्स हैं उन्हीं को अपनाते, उन्हीं को अपन फॉलो करें, तभी हम लोग अपने जीवन में आसानी से सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सो आ, जैसे इस श्लोक में नारद मुनि बता रहे हैं इन, इन उन भक्ति वेदांतों के बारे में कि वो दीन वत्सल होते हैं, क्योंकि हम लोग आध्यात्मिक स्तर पे बहुत कमज़ोर हैं, तो कई बार हम लोगों को लगता है कि ये गलत है, गलत तरीके से करते हैं और अपन लोगों को सही गलत का पता नहीं रह पाता। लेकिन ये दीन वत्सल होते हैं, बहुत दया के द्वारा, बहुत कृपा के द्वारा हम लोगों को ज्ञान देते हैं और अपन लोगों को जो शास्त्रों का नॉलेज है उस पर चलने के लिए अग्रसित करते हैं। और जैसे प्रभुपाद बताते हैं कि ज्ञान तो कुछ कर्मी लोगों को भी होता है कि जैसे कर्मी लोग हैं वो भी सोचते हैं कि हाँ आ, इस जन्म के आगे के भी एक जन एक जन्म होगा, पुनर्जन्म होता है और शरीर त्यागने के बाद भी होता है। तो वो वो उस पुनर्जन्म में जब उनका नेक्स्ट जो जन्म होगा उसमें अच्छी चीज़, अच्छा उनको ऐश्वर्य मिले, उसके लिए वो अलग अलग एक्टिविटी करते हैं ताकि उनको जो स्वर्गीय जो लोग हैं वहाँ पे उनका जन्म हो, तो वो अलग अलग तरह की चैरिटी करते हैं, अलग अलग तरह के यज्ञ अनुष्ठान करते हैं वो।
लेकिन उनको ये पता नहीं रहता कि इस ब्रह्मांड के अलावा भी आध्यात्मिक जगत है, जिसमें अपना जो शरीर है वो सच्चिदानंद है कि वहाँ पे इटरनल लाइफ, शाश्वत जीवन अपन को मिलता है, और वहाँ पे जो अपन को शरीर मिलेगा और जो होगा पूर्ण ज्ञान के पूर्ण ज्ञान के आधार पे अपन को मिलेगा और हमेशा आनंद रहेंगे। तो इस चीज़ का उनको ज्ञान नहीं होता, तो वो सोचते हैं कि हाँ, ये शरीर त्यागने के बाद हम लोग स्वर्ग लोक पे या अच्छे लोक पे अच्छे ऐश्वर्य के साथ में प्राप्त करना चाहते हैं। लेकिन जो महात्मा जो होते हैं, भगवान के जो शुद्ध भक्त होते हैं, वो उनको ये जो शास्त्र का जो नॉलेज है वो एज इट इज़ उनको देना चाहते हैं। जैसे भगवद गीता के आठवें अध्याय में भगवान बताते हैं कि ये जो महात्मा जो होते हैं, माम उपेत्य पुनर्जन्म दुखालयम अशाश्वतम नाप्नुवन्ति महात्मान संसिद्धिम परमम गतः है। कि जो महात्मा होते हैं वो ये बताते हैं कि ये जो संसार है ये टेम्परेरी है, दुखालयम अशाश्वतम है ना, ये दुख का घर है और ये संसार त्याग करके हम लोग आध्यात्मिक जगत में जा सकते हैं जहाँ पे किसी तरह का कोई कुंठा नहीं होगी। हाँ, तो तो ये जो महात्मा लोग ही हैं ये इस तरह का ज्ञान अपन को प्राप्त कर सकते हैं, महात्मा लोगों के द्वारा ही हम प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन प्रभुपाद कई जगह बताते हैं कि आज के समय में 99% लोग हैं वो इसी संसार में ही खुशी रहना चाहते हैं, इसी संसार में ही वो अलग-अलग व्यवस्था करके अलग-अलग सुख सुविधा प्राप्त करके वो खुशी रहना चाहते हैं। लेकिन सारी सुख सुविधा प्राप्त होने के बावजूद भी वो इंसान खुशी नहीं रह सकते। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि आ, वो उस पर्सन का दिया कि सारी सुख सुविधाएं थी, नौकर थे, लग्जरी गाड़ियां थी, सब कुछ था, लेकिन उसके बाद भी वो शांति से नहीं रह पा रहे थे वो। तो इसलिए शुद्ध भक्तों के गाइडेंस के आधार पे अपन को ये ज्ञान प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है। और आ, यदि हम लोग ये जो ज्ञान प्राप्त करते हैं यदि सही व्यक्ति से प्राप्त नहीं करते तो ये किस तरह से विचलित कर देता है। तो ये सनातन गोस्वामी पद्म पुराण का एक श्लोक आ, बताते हैं कि यदि ये जो ज्ञान है, जैसे यहाँ पे नारद मुनि बता रहे हैं कि जो भक्ति वेदांता है, जो शुद्ध भक्त हैं, उनके थ्रू प्राप्त किया है, तब जाके उनको गुह्यतम ज्ञान प्राप्त हुआ है। और ये ज्ञान यदि अपन प्रमाणिक व्यक्ति से प्राप्त नहीं करते तो उसका रिजल्ट क्या होता है। तो सनातन गोस्वामी एक पद्म पुराण का श्लोक बताते हैं कि अवैष्णव मुखा मुखोद्विग्नम पूतम हरि कथामृतम श्रवणम नेव कर्तव्यम सर्पोचिष्टम यथा पयः।
सनातन गोस्वामी बता रहे हैं कि जैसे दूध होता है, वो दूध अपने शरीर के लिए बहुत लाभदायक होता है। प्रभुपाद बताते हैं कि milk is the best food for human being. Example देते हैं कि जैसे बच्चा जब छः महीने तक का होता है केवल दूध ही पीता है, दूध के आधार पे ही वो पूरा जीवन भर, सॉरी पूरा दिन भर वो रहता है छः महीने तक वो। तो मतलब मिल्क के अंदर सारी चीज़ें हैं जो अपने इस शरीर को ज़रूरत पड़ती है। और ये सेम जो दूध है वो सांप के होठों के द्वारा टच कर लिया जाता है, सांप की जीभ के द्वारा टच कर लिया जाता है तो जहर बन जाता है वो, और वो दूध पीने से इंसान की मृत्यु हो जाती है। तो इसलिए सनातन गोस्वामी जो पद्म पुराण के कोट इस श्लोक के थ्रू बता रहे हैं कि अवैष्णव मुखान गिरनम, कि ये जो ज्ञान है अपन किसी अवैष्णव व्यक्ति, व्यक्ति से प्राप्त करते हैं या अभक्त व्यक्ति से प्राप्त करते हैं तो अपने आध्यात्मिक जीवन का नाश हो जाता है। और चैतन्य महाप्रभु भी इस चैतन्य चरितामृत में बताते हैं कि मायावाद्या भाषा सुन ले हाइले सर्वनाश, कि ये जो ज्ञान है किसी मायावादी व्यक्ति या अभक्त व्यक्ति से प्राप्त करते हैं तो हमारा नाश हो जाता है। तो इसीलिए ये जो ज्ञान है किसी प्रमाणिक गुरु से प्राप्त करना बहुत ज़रूरी होता है। तो प्रभुपाद ये जो श्लोक मैंने बताया उसके ट्रांसलेशन में प्रभुपाद लिखते हैं कि no one should hear और take lesson from a person who is who is not who is not a Vaishnava. कोई वैष्णवा नहीं है, ब्राह्मण नहीं है, भगवान का भक्त नहीं है, तो उस व्यक्ति से ये आध्यात्मिक ज्ञान कभी प्राप्त नहीं करना चाहिए अपन को। Even if he speaks about Krishna, such a lesson should not be accepted, for it is like a milk touched by the lips of the serpent. कि वो चाहे कितना भी अच्छा एक्सप्लेन करता हो, कितना भी अच्छा वक्ता हो, कभी भी अपन को ये ज्ञान उनसे प्राप्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि दूध कितना भी मतलब अच्छा होता है अपने शरीर के लिए, लेकिन सांप के द्वारा टच कर लिया जाता है तो वो जहर बन जाता है वो। सो प्रभुपाद आगे बता रहे कि nowadays it is fashionable to observe Bhagavat Saptah and hear Shrimad Bhagavatam from persons who are anything but advanced devotees और सेल्फ रियलाइज सोल। प्रभुपाद बता रहे हैं कि आजकल भागवत सप्ताह का और भागवत कथा का बहुत प्रचलन है और बहुत सारे लोग भागवत कथा करते हैं, बहुत अच्छी भागवत कथा भी करते हैं, बहुत अच्छे वक्ता भी हैं और बहुत सारे लोग हैं उनसे मोहित भी हो जाते हैं। लेकिन यदि वो वैष्णव नहीं है तो ये ज्ञान उनसे प्राप्त नहीं करना चाहिए अपन को। Many Mayavadis have Bhagavatam with world Many, there are even many Mayavadis who read Srimad Bhagavatam to throne of people. Many Mayavadis have recently begun reciting Srimad Bhagavatam in Vrindavan, and because they can present the Bhagavatam with word jugglery, twisting the meaning by grammatical tricks. Materialistic, materialistic person who go to Vrindavan as a matter of spiritual fashion like to hear them. Prabhupada बता रहे हैं कि कई सारे मायावादी जो लोग हैं वो वृंदावन में भी हैं और वो भागवतम का मीनिंग है अपने तरीके से ट्विस्ट करके लोगों को बताते हैं और लोग बहुत अच्छे सुनते भी हैं। तो इस तरह की जो, आ, मायावादी लोगों से हैं अपन को बचना चाहिए। सो, इस श्लोक में जैसे नारद मुनि बता रहे हैं कि यदि हम लोगों को गुह्यतम ज्ञान प्राप्त करना है और आध्यात्मिक जगत में आगे बढ़ना है तो ये जो ज्ञान है किसी प्रमाणिक गुरु से प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है और इस ज्ञान के द्वारा ही हम लोग अपने जीवन का उद्देश्य प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की, जगत गुरु श्रीला प्रभुपाद की, निताई गौर प्रेमानंदी।